स्टार्टिंग में हम देखते हैं रुकिया अपना पास्ट याद करती है, तभी एक सोल रिपर उससे अच्छी तरह से बात करता है तो रुकिया बोलती है, मैं भी तुम्हारी तरह नॉर्मल हूँ तो मुझसे नॉर्मल ही बात करो। तभी सब सोल रिपर बोलते हैं, ये नोबल कुचुकी क्लैन में से अडॉप्ट हुई है और इसे एग्ज़ाम दिए बिना ही थर्टीन क्वाड गार्ड स्क्वाड में ले लिया है। ये क्या जोक है? ये अच्छी बात नहीं है। तभी वहाँ पर एक दूसरा सोल रिपर आता है, वो बोलता है, हाय, मैं हूँ ल्यूटेनेंट कायन शिबा। तभी वो रुकिया को पकड़ कर बोलता है, मैं तुम्हारा सीनियर हूँ, तुम्हें बोलना चाहिए, nice to meet you sir. और बोलता है कि क्या नाम है तुम्हारा? तो रुकिया अपना नाम बोलती है और बोलती है, मुझे अच्छा लगा आपसे मिलके। तो वो उसे छोड़ देता है। तभी रुकिया बोलती है, नॉर्मली ग्रीटिंग, नॉर्मली रिलेशन एक ल्यूटेनेंट और टीम के बीच। तभी कायन बोलता है, तुम्हारा स्वागत है थर्टीन क्वाड गार्ड स्क्वाड में, सबसे अच्छी स्क्वाड में। अभी हमारे कैप्टन की तबीयत अच्छी नहीं है, इसीलिए यहाँ सब मैं ही संभालता हूँ। तभी रुकिया खुद से बोलती है, अभी मुझे अच्छा लग रहा है, मुझे जैसे स्क्वाड चाहिए थी मैं उसी में हूँ। तभी वो बयाकुया के पास जाती है और बोलती है, मुझे स्क्वाड थर्टीन में ले लिया है। तो बयाकुया पूछता है, स्क्वाड थर्टीन में कौन सी सीट मिली है तुम्हें? तो रुकिया बोलती है, मुझे माफ़ करना, पर मैं स्ट्रेंथ उतनी नहीं है तो मुझे ऑफिसर सीट नहीं मिली। तो बयाकुया बोलता है, ठीक है, तो अभी तुम जा सकती हो। तो रुकिया वहाँ से चली जाती है। तभी रुकिया कहीं बैठी होती है। तभी पीछे से कायन आते हैं तो रुकिया डर जाती है। तो कायन बोलते हैं, तुम मुझे हर बार देख के डर क्यों जाती हो? मुझे इससे हर्ट होता है। ठीक है, कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे लिए ये लाया हूँ। तभी कायन बोलता है, मैं पूछूंगा तो तुम बताओगी नहीं, पर फिर भी मैं तुमसे पूछता हूँ कि तुम हमेशा इतनी डिप्रेस्ड क्यों रहती हो? खाली यही बात हमेशा याद रखना रुकिया, जब तक हम ये स्क्वाड में हैं तब तक मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूँगा, भले कोई भी मैटर हो, फिर भले मेरी जान भी क्यों ना चली जाए। तभी वहाँ पे सनातरो और कियोने आते हैं, वो दोनों मस्ती करने लगते हैं और उन्होंने पी रखी होती है। तभी सेंटारो बोलता है, मैं भी रुकॉन डिस्ट्रिक्ट से ही आया हूँ और मुझे पता है कि कैसा लगता है। तभी कायन दोनों पर वो जूस फेंक देता है। तभी फिर से दोनों मस्ती करते हैं। तभी रुकिया बोलती है, भले कुछ भी हो, सर कायन मुझे हमेशा खुश करने के लिए बहुत कुछ करते हैं। तभी वहाँ पे एक हॉलो आता है और कायन उसे मार देता है और रुकिया को थोड़ी चोट लगी थी। तभी वहाँ पे एक सोल रिपर आती है और रुकिया की हेल्प करती है। तो रुकिया बोलती है, मिस मिया को तुम मिया को बोलती है, तुम ठीक तो हो? तो रुकिया बोलती है हाँ। तभी कायन भी वहाँ आता है और मियाको को देख के बोलता है, तुम यहाँ कब से हो? तो मियाको बोलती है, जब से तुम हॉलो को मार रहे थे तब से। मैं यहाँ इसीलिए आई क्योंकि मुझे लगा तुम्हें हेल्प की ज़रूरत होगी। तो केयन बोलता है, चलो मुझे ये सुन के अच्छा लगा कि तुम मेरी हेल्प करने के लिए कभी भी रेडी हो। तभी रुकिया वहाँ से जाती है और खुद से बोलती है, मिया को कैप्टन कायन की वाइफ है, वो बहुत स्ट्रॉन्ग वुमेन है और थर्ड सीट में भी है, वो इंटेलिजेंट और बहुत खूबसूरत है और वो मेरी आइडियल है, मैं उनके जैसा बनना चाहती हूँ। तभी एक दिन मिस मियाको एक मिशन पे जा रही होती है, तभी कायन बोलता है, ये हॉलो को कुछ जानकारी हमारे पास नहीं है और जो भी सोल रिपर वहाँ गया है वो वापस नहीं आया, तुम अपना ध्यान रखना। तभी मिया को बोलती है, मुझे नहीं पता था कि मैं आपसे ऐसे वर्ड सुनूँगी ल्यूटेनेंट। तो कायन बोलता है, ये मजाक की बात नहीं है। तो मिया को बोलती है, ये ठीक है, मैं अपने ये मिशन को एक सोल रिपर बन के करूँगी और ये हॉलो के क्राइम को हम बर्दाश्त नहीं कर सकते और मैं जो कर सकती हूँ वो करूँगी। तो रुकिया सैड होती है। तो मिया को बोलती है, कोई बात नहीं, ये खाली रिकॉन मिशन है, हम खाली इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने जा रहे हैं और बाकी हॉलो को मारने का काम मैं तुम दोनों पर छोड़ती हूँ। तभी वो अपनी टीम के साथ निकल जाती है। तभी सीन कैप्टन उकिटाके पर शिफ्ट होता है। वो बोलते हैं, रुकिया रिकॉन टीम का कुछ पता चला? तो रुकिया बोलती है, अभी तक कुछ नहीं। तभी वहाँ पे सेंटारो आता है और बोलता है, बुरी खबर है रिकॉन टीम से रिलेटेड। तभी तुम मियाको को देखते हैं। तभी केन बहुत सैड होता है। तो एक सोल रिपर बोलता है, उनकी जान को कोई खतरा नहीं है, वो खाली बेहोश है। तभी उकिटाके पूछते हैं, बाकी की टीम का क्या हुआ? तो एक सोल रिपर बोलता है, बाकी की टीम मर गई। तभी बाहर कुछ सोल रिपर बात कर रहे होते हैं। तभी एक बोलता है, हमारा बुरा टाइम चल रहा है, पूरी रिकॉन टीम खत्म हो गई, खाली मिस मियाको को छोड़ के। तभी वहाँ पे मिस मियाको आती है और वो सोल रिपर्स को मार देती है। तो सब उसे देख के शौक हो जाते हैं। तभी वो रुकिया पे अटैक करने जाती है। तभी वहाँ पे किएन आता है और मियाको को वहाँ पे रोक लेता है और बोलता है, ये सब के लिए ये तुम क्या कर रही हो मियाको, तुम रुक जाओ। तभी मियाको रुकिया को छोड़ के वहाँ से चली जाती है और दूसरे सोल रिपर्स को मारना चालू करती है। तभी कायन वहाँ पहुँच के बोलता है, अब मैं उसे रोकूंगा। तभी उकिटाके बोलता है, अगर तुम उसका पीछे गए तो तुम दुश्मन की चाल में फंस सकते हो। तो कायन बोलता है, पर फिर भी अगर मियाको को वो मॉन्स्टर से छुड़ाना है तो मुझे जाना होगा। तभी उकिटाके बोलता है, ठीक है तो फिर मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगा और रुकिया तुम भी चलो। तभी वो लोग जाते हैं वहाँ पे। तभी वो हॉलो कायन पर अटैक करता है। तभी रुकिया बोलती है, मैं पहले जाऊंगी। तो कायन बोलता है, कैप्टन मैं आपसे भीख मांगता हूँ, मुझे अकेले फाइट करने दो। तो रुकिटाके उसे परमिशन दे देता है। तभी हॉलो बोलता है, तो तुम पहले आए हो, तुम कुछ नहीं, खाली एक बच्चे हो। तो कायन बोलता है, बताओ मुझे तुमने आज तक कितने सोल रिपर्स को खाया है? तो हॉलो बोलता है, मैं ये सब का हिसाब नहीं रखता। तभी कायन बोलता है, तुम्हें कभी अपनी ये चीज़ें करके कभी पछतावा नहीं हुआ? तो हॉलो बोलता है, हम हॉलोज के पास दिल नहीं होते और मुझे ये लड़की को खाने में जरा भी पछतावा नहीं हुआ। तभी कायन बोलता है, तो तुम उसे कंट्रोल कर रहे थे?
और उसी की हाथों से उसके टीम मेंबर्स को भी मार दिया। तो वो हॉलो बोलता है, कंट्रोल, तुम जो सोच रहे हो ऐसा नहीं है। मैं उसकी बॉडी में था और उसको खाने के बाद मैं अपने ओरिजिनल फॉर्म में आ गया। तभी कायन को गुस्सा आता है और वो अपना स्पिरिचुअल प्रेशर बढ़ाता है और होलो के टेंटिकल्स के को तोड़ देता है और अपनी जानपाक्टो को बोलता है और रान की the seas and the skies नेजिबा। तभी उसके जानपाक्टो टूट जाती है तो वो हॉलो बोलता है, तुम मेरे जाल में फंस गए लड़के। हर एक रात को कोई भी मेरे टेंटिकल्स को छूता है तो उसकी जानपाक्टो टूट जाती है। तभी रुकिया उसकी हेल्प करने के लिए आगे बढ़ती है तो उकीटाके रुकिया को रोक लेता है। तो रुकिया बोलती है, हमने कायन की हेल्प नहीं की तो वो मर जाएँगे। तो कैप्टन उकीटाके बोलते हैं, अगर हम अभी उसकी हेल्प करेंगे तो कायन की प्राइड को क्या होगा? अगर तुम अभी उसकी हेल्प करोगी और वो बच भी गया तो उसकी प्राइड हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तभी रुकिया बोलती है, इसका कोई सेंस ही नहीं बनता कैप्टन, अगर वो मर गए तो उसकी प्राइड का क्या? तभी उकीटाके बोलता है, ये बात हमेशा याद रखना, यहाँ पे दो तरह की बैटल्स होती है और जब तक हम बैटल्स में इन्वॉल्व होते हैं हमेशा याद रखना इन दोनों बैटल्स का डिफरेंस। पहली बैटल जिसमें हम दूसरे को हेल्प करने के लिए बैटल्स करते हैं और दूसरी जिसमें हम हमारी प्राइड के लिए बैटल करते हैं, जैसे कि अभी कायन अपनी प्राइड के लिए बैटल कर रहा है और उससे भी ऊपर उसकी वाइफ की प्राइड के लिए ये बैटल। तभी वो अपनी जानपाक्टो रख देती है। तभी होलो बोलता है, क्या हुआ सोल रीपर, तुम अपने दोस्तों से हेल्प नहीं मांगोगे? तो कायन बोलता है, चुप रहो तुम, मैं हैंडल कर सकता हूँ तुम्हें, वो भी खुद के दम पर। तो होलो बोलता है, वो तो देखा जाएगा, अभी मैं तुम्हारे साथ तुम्हारी वाइफ जैसा करूँगा और तुम्हारे दोस्तों को तुम्हारे हाथों से ही मार दूंगा। तभी होलो कायन के अंदर चला जाता है और वो भी होलो बन जाता है। तभी वो रुकिया पर अटैक करता है। तभी कैप्टन उकीटाके अटैक रोक लेते हैं और रुकिया को बचाने का और भागने का बोलते हैं। तभी रुकिया वहाँ से भागने लगती है। तभी कैप्टन उकीटाके और होलो भागते हैं। तभी होलो बोलता है, तुम मुझ पर अटैक क्यों नहीं कर रहे? हाँ मुझे पता है क्योंकि तुम अपने टीम मेंबर को मारना नहीं चाहते और तुम ये सोच रहे हो कि कैसे तुम मुझे से अपने दोस्त को आज़ाद करवा सकते हो, पर तुम ये नहीं कर सकते क्योंकि अब हमारी बॉडी एक हो गई है। तो तुम उकीटाके होलो पर अटैक करता है तो होलो बोलता है, तुम कैसे फ्रेंड हो, अपने ही दोस्त को मार रहे हो। तो उकीटाके बोलता है, अब कायन नहीं रहा तो अब मैं ये पूरी बॉडी को मार दूंगा तो तुम भी मर जाओगे। तभी वो अटैक करता है तो होलो पर, बट उकीटाके की तबीयत ठीक नहीं होती और वो रुकिया को खड़ा देख के बोलता है, मैंने तुम्हें भागने को कहा था इडियट। तभी होलो रुकिया पर अटैक करने जाता है। तभी रुकिया अपनी स्वॉर्ड को कायन की बॉडी में डाल देती है। तभी कायन बोलता है, थैंक यू कैप्टन, आपने मुझे अकेले फाइट करने दी। तभी रुकिया बोलती है, मतलब तुमने ये जानबूझकर किया कायन। तभी कायन रुकिया से माफ़ी मांगता है और बोलता है, ये मेरी सेल्फिश रिक्वेस्ट थी कि उसके कारण मैंने तुम्हें भी इन्वॉल्व कर दिया, पर मुझे माफ़ कर देना और मुझे पता है ये तुम्हारे लिए बहुत दर्दनाक है और अभी मैं अपना दिल यहाँ छोड़ के जा सकता हूँ। तभी रुकिया मन में बोलती है, नहीं मैं किसी के टैंक्स के भी लायक नहीं हूँ, मैं तभी डर के कारण भाग रही थी। ये मैं इसीलिए नहीं भाग रही थी क्योंकि मैं तुम्हें तड़पता नहीं देख सकती थी, मैं तो इसीलिए भाग रही थी क्योंकि मैं खुद को बचाना चाहती थी। तभी सीन उकीटाके पर शिफ्ट होता है। वो बोलता है, बयाकुया एग्जीक्यूशन की डेट चेंज हो गई है। तभी बयाकुया बोलता है, हाँ कल है। तो उकीटाके पूछता है, तो अब तुम क्या करने वाले हो? तो बयाकुया बोलता है, मैं क्यों कुछ करूं? तो उकीटाके बोलता है, रुकिया को कोई स्ट्रेंजर नहीं है, वो तुम्हारी बहन है। तभी उकीटाके की तबीयत बिगड़ जाती है। तो बयाकुया बोलता है, तुम रुकिया के नहीं अपनी चिंता करो, वैसे भी तुमने जल्दी मरने वाले हो और तुम अपना लेफ्टिनेंट तो खो चुके हो और दूसरे केस में रुकिया मेरे घर की सदस्य है, अगर वो मरे या जिंदा रहे तुम्हारा उससे कोई मतलब नहीं है। तभी एपिसोड ख़त्म।